ज़्यादातर मैंने देखा है कि जो मिर्चें होती हैं छोटी वाली होती हैं वो ज़्यादा तीखी होती हैं, लेकिन ये बड़ी मिर्च भी काफ़ी तीखी है। तो अब कैसे पता चले, चख के ही पता चल सकता है। तो ये तीखी वाली मिर्च जो यहाँ पर कहते हैं कि साउथ से आती है, तो वो मिर्च, और इसके लिए करना सिर्फ इतना है कि इसको हम काट लेते हैं और इसके इस तरह के पीसेस। अच्छा, और क्या सब्ज़ी इस्तेमाल करें? टमाटर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये जो टमाटर है इसमें आप इसको किस तरह से डाला जाए, चलिए इसे हम डालते हैं कुछ इस तरह से। और इसके अलावा क्या डाला जाए, वैसे यहाँ पर बैंगन भी डालते हैं, तो चलिए बैंगन अगर जो डालना है तो कैसे डालें। वैसे लंबा वाला जो बैंगन रहता है वो ज़्यादा अच्छा रहता है, पर मेरे पास ये है तो इसको डालें या नहीं डालें मैं सोच रहा हूँ। चलिए थोड़ा सा डाल लेते हैं। और ये जो बैंगन है ये लीजिए, बैंगन और बैंगन के पीसेस। इसमें chicken के साथ में बनाते हैं kabab. तो ये जो chicken है इसमें थोड़ा नमक और हर्ब्स डाल के रखे हुए हैं। इसके अलावा कुछ और डालें या नहीं डालें? डाल सकते हैं। ये जो है ये देखिए, इसमें अगर थोड़ा लहसुन डाल दिया जाए तो कैसा रहे। यहाँ पर एक चीज़ मैंने और देखी है कि एक ही kabab के दो रूप भी होते हैं कि भाई ये तो एक नॉर्मल वाला और एक ये मिर्चों वाला। तो ये मिर्चों वाला जो है इसमें हम मसाले वाला ज़रा लाल मिर्चें डाल के तीखा बनाते हैं ज़रा। इसे मिक्स कर लेते हैं। और अब क्या करना है, बस अब ये सीख में लगाना है। और सीख में लगाने के लिए सबसे पहले बैंगन और फिर chicken लगा लेते हैं हम। चलिए ये हमने लगा लिया बैंगन, हरी मिर्च, टमाटर के साथ में chicken. और इसी तरह से ये जो नॉर्मल वाला है वो ले लेते हैं। और इसके अंदर जो है मैं एक काम करता हूँ कि इसमें लगाता हूँ सिर्फ chicken और टमाटर। अब क्या करना है, बस अब इसे रख देते हैं इसके ऊपर और इसे आप इसी तरह से पकने दें। इसको पलटने के बाद थोड़ा सा इसके ऊपर तेल लगाते हैं और ये जो तेल है इससे ही होगा मॉइस्ट, तो ये तेल इसके ऊपर, वाह, पलट लिया, तेल लगा लिया, बस पूरी तरह से जब ये पक जाए तैयार, खाइए गर्मा गर्म kabab. अब नोट करें इसकी गर्मा गर्म रेसिपी और उसके बाद गर्मा गर्म रिकैप। इस kabab के लिए हमें चाहिए 600 ग्राम बोनलेस chicken के टुकड़े, 4 टमाटर कटे हुए, एक बैंगन चौकोर टुकड़ों में कटा हुआ, 3 हरी मिर्च लंबी कटी हुई, नमक स्वाद अनुसार, 1 छोटा चम्मच मिक्स्ड हर्ब्स, 8 लहसुन की कलियां कटी हुई, आधा छोटा चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च और बेस्टिंग करने के लिए तेल। इसे बनाने के लिए chicken के पीसेस में नमक और मिक्स्ड हर्ब डाल लें और इसे 15 मिनट तक रख दें। अब आधे पीसेस के अंदर कटा हुआ लहसुन, कुटी हुई लाल मिर्च, भुनी और कुटी हुई लाल मिर्च डालकर मिक्स करें। अब एक स्क्यूअर के ऊपर बैंगन, chicken के पीसेस, हरी मिर्च और टमाटर लगाकर इसे तैयार बारबेक्यू पर रखें। बीच बीच में इसके ऊपर थोड़ा तेल लगाएं और मजा लें इस kabab का गर्मा गर्म।